C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा तीन की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। छठा पाठ, Lene Dene Ka Khel. पृष्ठ Sankhya छिहत्तर। Cricket मैच। एक Cricket मैच में श्रीलंका ने 235 Run बनाए। अभी तक भारत ने 123 Run बनाए हैं। भारत को जीतने के लिए और कितने Run चाहिए? भारत को जीतने के लिए 236 Run बनाने हैं। जीतने के लिए और कितने Run ज़रूरी हैं? 236 घटा 123 बराबर रिक्त स्थान। चींटी बोली, Andaza लगाओ, भारत को जीतने के लिए चाहिए क सौ Run से Zyada, ख सौ Run से कम। इस पृष्ठ में एक स्टेडियम का दृश्य दिखाया गया है, जहाँ पर दो टीमें Cricket खेल रही हैं। साथ ही एक स्कोर बोर्ड भी दर्शाया गया है। चिड़िया बोली, चलो घटाते हैं, पहले एक में से दूसरा एक लेते हुए। जीत के Run 236, भारत के Run 123। आइए अब हम 236 में से 123 घटाते हैं। 236 में से 6 इकाई के स्थान पर है। इसके लिए हमने दाईं तरफ़ नीले त्रिभुज में 6 बार एक लिखा है। तीन दहाई के स्थान पर है। इसके लिए हमने पीले वर्ग में तीन बार दस लिखा है। दो सैकड़े के स्थान पर है। इसके लिए हमने हरे गोले में दो बार सौ लिखा है। तो पहले हम इकाई को Ghatana प्रारंभ करते हैं। छह में से तीन घटाने हैं, तो हम छह त्रिभुज में से तीन त्रिभुज काट देते हैं, तो बचे तीन। तो छह में से तीन गया तीन। उसके बाद दहाई को घटाएँगे। दहाई में वर्ग में तीन बार दस लिखा है, तो तीन में से दो गए, बचा एक। तो हमने दो दस को काट दिया, तो बचा एक। उसके बाद हम सैकड़े को घटाएँगे।
दो सैकड़ा, यानी सौ को हमने दो बार लिखा, उसमें से एक सौ को काट दिया तो बचा एक एक सौ तो ये हो गए एक सौ तेरह, ज़रूरी Run एक सौ तेरह। अब हमारे पास बचे एक के तीन त्रिभुज, दस का एक वर्ग और सौ का एक गोला। भारत को जीत के लिए चाहिए एक सौ तेरह Run. पृष्ठ Sankhya सतहत्तर। अपने आप करके देखो। गीता के बटुए में तीन सौ अड़सठ रुपए हैं। उसने एक सौ तेईस की एक किताब खरीदी। उसके बटुए में अब कितना पैसा बचा? उसके बटुए में बचे हुए पैसे तीन सौ अड़सठ घटा एक सौ तेईस बराबर रिक्त स्थान। चीटा बोला, Andaza लगाओ गीता के बटुए में बचे हुए पैसे क दो सौ से Zyada हैं, ख दो सौ से कम है। इस पृष्ठ पर गीता का चित्र दिया गया है, जिसमें उसके एक हाथ में बटुआ है और एक हाथ में पुस्तक है। गीता के बटुए में पैसे तीन सौ अड़सठ, इकाई में आठ लिखा है तो आठ के लिए आठ बार आठ त्रिभुज दिए हैं। छह दहाई के स्थान पर है तो दहाई के लिए छह वर्ग दिए हैं और तीन सैकड़े के स्थान पर है तो इसके लिए तीन गोले दिए गए हैं। शिक्षकों के लिए निर्देश। शिक्षक छात्रों से इस पर चर्चा करें कि ऊपर किस Sankhya को लिखा जाएगा और क्यों। पृष्ठ Sankhya अठहत्तर। क्या तुम नबीला की मदद कर सकते हो? नबीला की मां ने उसे बाजार से कुछ सामान खरीद कर लाने को कहा। उसने इसके लिए दो सौ पैंतालीस रुपए दिए। नबीला ने एक सौ सत्ताईस रुपए में एक किलो घी खरीदा। दुकानदार ने उसे अट्ठानवे रुपए वापस लौटाए। किलोग्राम को किलो भी कहते हैं और लिखते हैं। दुकानदार ने उसे जो पैसे लौटाए, क्या वो ठीक थे? चलो पता लगाएँ। नबीला के पास कुल पैसे 245, इसमें पांच इकाई के स्थान पर है, तो इकाई के लिए हमने पांच त्रिभुज बनाए हैं। चार दहाई के स्थान पर है, जिसके लिए हमने चार वर्ग बनाए हैं और एक वर्ग दस को दर्शाता है। दो सैकड़े के स्थान पर है, इसके लिए हमने दो गोले बनाए हैं और एक गोला सौ को दर्शाता है।
चिड़िया बोली,
हम पाँच त्रिभुज में से सात त्रिभुज नहीं निकाल सकते, इसलिए एक वर्ग उधार लिया। एक वर्ग है दस त्रिभुज के बराबर।
चिड़िया बोली
अब पंद्रह त्रिभुज हो गए।
तो 245 घटा 127 बराबर रिक्त स्थान। तो अब हमने देखा कि इस पृष्ठ पर 245 में पाँच के स्थान पर हमें पंद्रह दिखाई देगा। चार के स्थान पर तीन, क्योंकि एक हासिल ले लिया था और दो अभी दो ही है, यानी दो सैकड़ा। तो 245 में हमें दो, तीन और पंद्रह दिखाई देगा और घटा 127। पृष्ठ Sankhya नवासी। अब हम फिर 245 में से 127 Ghatana प्रारंभ करते हैं। इकाई के स्थान पर 15 दिखाई दिया था तो 15 में से सात गए, बचे आठ। दहाई पर चार थे और चार में से एक हमने हासिल दिया था तो बच गए तीन। तो तीन में से दो गए, बच गया एक। अब हम सैकड़े पर आते हैं। सैकड़े पर दो लिखा था और नीचे एक, तो दो में से एक गया, बच गया एक। तो इस तरह से हमें मिले एक सौ अट्ठारह रुपए। चिड़िया बोली, पंद्रह त्रिभुज में से सात त्रिभुज बाहर निकालने पर बाकी आठ त्रिभुज बचेंगे। दहाई के स्थान पर दो वर्ग बाहर निकालने पर केवल एक वर्ग बचा और सैकड़े के स्थान पर अब एक गोला बाहर निकालने पर केवल एक गोला ही बचा। इसलिए बचे हुए टोकन ये होंगे। सौ का एक गोला, दस का एक वर्ग और एक के आठ त्रिभुज। दुकानदार को नबीला को 118 वापस देने चाहिए थे। बताओ, दुकानदार को अब और कितने रुपए नबीला को देने हैं? पृष्ठ Sankhya 80। इस पृष्ठ के पहले भाग में एक माँ कछुए और एक नन्हे कछुए का चित्र है। अभ्यास का समय। एक, नन्हे कछुए का बच्चा 33 साल का है, उसकी माँ 150 साल की है। माँ से नन्हा कछुआ कितने साल छोटा है? कछुए की माँ की उम्र 150 साल है। नन्हे कछुए की उम्र 33 साल है। अब हम 150 में से 33 घटाते हैं। 150 में शून्य इकाई के स्थान पर है, पाँच दहाई के स्थान पर और एक सैकड़े के स्थान पर, और 33 में तीन इकाई के स्थान पर है और दूसरा तीन दहाई के स्थान पर। तो पहले हम इकाई के स्थान से Ghatana आरंभ करते हैं। शून्य में से तीन नहीं जा सकता, तो हमने दहाई के स्थान से एक हासिल लिया, तो इकाई के स्थान पर शून्य के स्थान पर हो गया दस, तो दस में से तीन गए, बचे सात। दहाई के स्थान पर चार बचे, तो चार में से तीन गए, बच गया एक, और सैकड़े के स्थान पर एक है और नीचे कुछ भी नहीं, तो यहाँ पर बच गया एक, तो हमारा उत्तर आया एक सौ सत्रह। नन्हा कछुआ माँ कछुए से एक सौ सत्रह साल छोटा है। दो, अरविंद ने कहानी की एक किताब के उनहत्तर पन्ने पढ़े। गौरी ने उसी कहानी की किताब के पचानवे पन्ने पढ़े। किसने Zyada पन्ने पढ़े और कितने Zyada? इस पृष्ठ के अंतिम भाग में दो बच्चे अरविंद और गौरी का चित्र है जो पुस्तक पढ़ रहे हैं। आइए अब हम पचानवे में से उनहत्तर को घटाते हैं। पचानवे में इकाई के स्थान पर है पांच और दहाई के स्थान पर है नौ, और उनहत्तर में इकाई के स्थान पर है नौ और दहाई के स्थान पर है छह। तो पचानवे में से उनहत्तर गए बराबर रिक्त स्थान। शिक्षकों के लिए निर्देश। शिक्षक छात्रों को स्वयं सोचने के लिए कहें कि वो सवाल को हल करने के लिए क्या करेंगे, जोड़, घटा, गुणा या भाग। ऐसे खूब सारे अभ्यास कराए जाने चाहिए। पृष्ठ Sankhya इक्यासी। तीन, रीना ने अपने घर में लगे बिजली के Meter को पढ़ा। पिछले महीने Meter में 118 यूनिट था, इस महीने एक सौ तिरानवे हो गया है। उसने एक महीने में कितनी बिजली का इस्तेमाल किया? इस पृष्ठ के पहले भाग में एक लड़की रीना का चित्र है जो अपने घर में लगे बिजली के Meter को देख रही है।
इस महीने Meter में आई Sankhya रिक्त स्थान। पिछले महीने Meter में आई Sankhya रिक्त स्थान। अब हम एक सौ तिरानवे में से 118 घटाएँगे। एक सौ तिरानवे में तीन इकाई के स्थान पर है, नौ दहाई के स्थान पर और एक सैकड़े के स्थान पर, और 118 में आठ इकाई के स्थान पर, एक दहाई के स्थान पर और एक सैकड़े के स्थान पर। तो एक सौ तिरानवे में से 118 गए, बच गया रिक्त स्थान। उसने रिक्त स्थान यूनिट बिजली का इस्तेमाल किया। चार, खुशबू 125 रुपए की एक कमीज और एक सौ पैंसठ रुपए की एक पैंट लेकर आई। कुल मिलाकर उसने कितना पैसा खर्च किया? इस पृष्ठ के अंतिम भाग में एक लड़की खुशबू का चित्र है, जिसने अपने हाथ में एक कमीज और एक पैंट पकड़ रखी है। रिक्त स्थान रुपए की कमीज खरीदी। रिक्त स्थान रुपए की पैंट खरीदी। अब हम एक सौ पैंसठ में 125 जोड़ेंगे। एक सौ पैंसठ में पाँच इकाई के स्थान पर है, छह दहाई के स्थान पर और एक सैकड़े के स्थान पर, और 125 में पाँच इकाई के स्थान पर, दो दहाई के स्थान पर और एक सैकड़े के स्थान पर। तो एक सौ पैंसठ जमा 125 बराबर रिक्त स्थान। उसने कुल मिलाकर रिक्त स्थान रुपए खर्च किए। पृष्ठ Sankhya बयासी। पाँच। नीचे दिए गए सवालों को हल करो। सत्रह घटा तीन बराबर रिक्त स्थान, चौदह जमा तीन बराबर रिक्त स्थान, उनतालीस घटा दस बराबर रिक्त स्थान, बारह जमा चौबीस बराबर रिक्त स्थान, छियासी घटा अट्ठावन बराबर रिक्त स्थान, एक सौ उनतालीस घटा एक सौ दस बराबर रिक्त स्थान, दो सौ सैंतीस जमा दो सौ तेरह बराबर रिक्त स्थान, तीन सौ पच्चीस घटा दो सौ चार बराबर रिक्त स्थान, चार सौ चौहत्तर घटा एक सौ छत्तीस बराबर रिक्त स्थान, छह सौ बयालीस घटा चार सौ तेरह बराबर रिक्त स्थान, उनचास जमा बीस बराबर रिक्त स्थान और एक सौ पैंतीस जमा एक सौ छियालीस बराबर रिक्त स्थान। छह, अपने उत्तरों की जाँच करो।
236 घटा 114 बराबर 122। आइए अब हम अपने उत्तर की जांच करते हैं कि हमारा उत्तर 122 सही है या नहीं। आइए अब हम 122 में 114 जोड़ते हैं। पहले हम इकाई के स्थान से प्रारंभ करते हैं। दो जमा चार हुए छह, फिर दहाई के स्थान पर दो जमा एक हुए तीन, अब सैकड़े के स्थान पर आते हैं, एक जमा एक हुए दो, तो ये हो गए दो सौ छत्तीस। तो इसका अर्थ हमारा उत्तर सही है। तीन सौ चालीस घटा अट्ठाईस बराबर तीन सौ बारह। आइए अब हम जांच करते हैं कि क्या हमारा उत्तर 312 सही है या नहीं। इसके लिए हम 312 में 28 जोड़ेंगे। आइए हम इकाई के स्थान से प्रारंभ करते हैं। 312 में इकाई के स्थान पर दो है और 28 में इकाई के स्थान पर आठ, तो दो जमा आठ हुए दस। दस का हमने लिखा शून्य और एक हमने ऊपर हासिल लगाया। एक जमा एक जमा दो हो गए चार और तीन का तीन, अर्थात हुए तीन सौ चालीस। इसका अर्थ हुआ कि हमारा उत्तर सही था। पृष्ठ Sankhya तिरासी। रेशमा ने घटा के कुछ सवाल किए हैं। उसने सवाल सही किए हैं या नहीं, इसकी जांच के लिए तुम जोड़ का इस्तेमाल करो। हर सही उत्तर के लिए एक सही का निशान दो। तीन सौ चौरासी घटा दो सौ तिरतालीस। आइए हम इन्हें घटाते हैं। पहले इकाई के स्थान से आरंभ करते हैं। तीन सौ चौरासी में चार इकाई के स्थान पर है और दो सौ तिरतालीस में तीन इकाई के स्थान पर, तो चार में से तीन गए, आया एक। अब दहाई के स्थान पर आते हैं। दहाई पर आठ लिखा है और उसके नीचे चार, तो आठ में से चार गए, बचे चार। अब सैकड़े के स्थान पर आते हैं। सैकड़े के स्थान पर तीन लिखा है और उसके नीचे दो, तो तीन में से दो गए, बच गया एक, तो हमारा उत्तर हुआ एक सौ इकतालीस। आइए अब हम अपने उत्तर की जांच करते हैं। हमने सबसे पहले लिखा एक सौ इकतालीस, उसके नीचे हमने दो सौ तिरतालीस लिखा और इन्हें जोड़ दिया। आइए पहले हम इकाई से जोड़ना प्रारंभ करें।
141 में इकाई के स्थान पर एक है और 243 में इकाई के स्थान पर तीन। तो पहले हमने इकाई के स्थान को जोड़ा, अर्थात एक में तीन को जोड़ा तो एक जमा तीन हो गए चार। अब दहाई की बारी आई, दहाई पर चार लिखा है और उसके नीचे चार तो चार जमा चार हो गए आठ। अब सैकड़े के स्थान पर आते हैं। सैकड़े में ऊपर लिखा है एक और नीचे लिखा है दो तो एक जमा दो हो गए तीन तो ये बन गया तीन सौ चौरासी, अर्थात एक सौ इकतालीस जमा दो सौ तिरतालीस बराबर तीन सौ चौरासी। इसका अर्थ हुआ कि हमारा उत्तर सही है। चार सौ अड़सठ घटा एक सौ उनतालीस बराबर दो सौ इक्कीस। अब आप इसे दिए गए खाने में जाँच करके देखिए कि क्या ये उत्तर सही है। तीन सौ छप्पन घटा दो सौ सैंतालीस बराबर एक सौ उन्नीस। दिए गए खाने में अपने उत्तर की जाँच करके देखिए कि क्या ये उत्तर सही है। चार सौ अड़सठ घटा दो सौ चौबीस बराबर दो सौ चवालीस। दिए गए खाने में अपने उत्तर की जाँच करके देखिए कि क्या ये उत्तर वास्तव में सही है। सात, रंगीन खानों में छूटी हुई Sankhya को भरो। अठहत्तर घटा तीन रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान पाँच। दो एक रिक्त स्थान घटा एक रिक्त स्थान सात बराबर रिक्त स्थान तीन दो। रिक्त स्थान छह घटा तीन रिक्त स्थान बराबर छह शून्य। रिक्त स्थान चार चार घटा दो तीन आठ बराबर दो रिक्त स्थान रिक्त स्थान। इस पृष्ठ के अंतिम भाग में एक चित्र दिया गया है, जिसमें दो बच्चे एक लड़की से माला खरीद रहे हैं। छोटी लड़की कहती है,
अगर मैं एक माला और ले लूँ तो उसके पास फिर भी चालीस मोती बचेंगे।
शिक्षकों के लिए निर्देश। शिक्षक बच्चों को प्रोत्साहित करें कि वो गलत उत्तरों पर चर्चा करें और उन्हें सही करें। बच्चों को दूसरों की गलतियाँ सुधारने में मजा आता है। ऐसा मौका कम ही मिलता है और वो इस प्रक्रिया में काफी कुछ सीखते हैं।
पृष्ठ Sankhya चौरासी। इस पृष्ठ पर 431 से 490 तक Ank दिए गए हैं, जो विभिन्न खानों में दर्शाए गए हैं। चलो चिट्ठियाँ बांटें। हमारे पोस्टमैन चाचा आज बीमार हैं। चलो उनके बदले हम चिट्ठियाँ बांटते हैं। हर Chitthi पर सही कमरा Sankhya लिखो, फिर इस मकान में कमरों का पता लगाओ और उन पर घेरा बनाओ। 445 जमा 10 बराबर कमरा 455। कमरा Sankhya 455 पर एक घेरा बनाओ। अब तुम स्वयं करके देखो। चार सौ सड़सठ जमा ग्यारह बराबर कमरा रिक्त स्थान। चार सौ पचास घटा उन्नीस बराबर कमरा रिक्त स्थान। चार सौ तीस जमा पंद्रह बराबर कमरा रिक्त स्थान। चार सौ छप्पन घटा बीस बराबर कमरा चार सौ छत्तीस। चार सौ अस्सी घटा नौ बराबर कमरा रिक्त स्थान। चार सौ अट्ठानवे घटा तेईस बराबर कमरा रिक्त स्थान। चार सौ बावन जमा अट्ठारह बराबर कमरा रिक्त स्थान। चार सौ इकसठ जमा पच्चीस बराबर कमरा रिक्त स्थान। चार सौ छब्बीस जमा अड़तीस बराबर कमरा रिक्त स्थान। चार सौ उनतीस जमा दस जमा बीस बराबर कमरा रिक्त स्थान। चार सौ छियासठ घटा तैंतीस बराबर कमरा रिक्त स्थान। और चार सौ दस जमा तेरह जमा ग्यारह बराबर कमरा रिक्त स्थान। शिक्षकों के लिए निर्देश। शिक्षक छात्रों को इसके लिए प्रोत्साहित करें कि वो सवालों को ऊपर दिए गए चार्ट के सहारे मन ही मन हल करें। पृष्ठ Sankhya पिचासी। छोटी हुई संख्याओं का पता लगाओ। ये Sankhya Pattern देखो और छोटी हुई Sankhya का पता लगाओ। क, सौ, दो सौ, तीन सौ, रिक्त स्थान रिक्त स्थान, छह सौ, रिक्त स्थान।
ख, नौ सौ, आठ सौ, सात सौ, रिक्त स्थान रिक्त स्थान, चार सौ, रिक्त स्थान। ग, पचास, सौ, एक सौ पचास, दो सौ, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। घ, तीन सौ, दो सौ पचास, दो सौ, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। च, रिक्त स्थान, पच्चीस, पैंतीस, पैंतालीस, रिक्त स्थान रिक्त स्थान। छ, दो सौ अस्सी, दो सौ साठ, दो सौ चालीस, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। और ज, एक सौ पच्चीस, एक सौ पचास, एक सौ पचहत्तर, दो सौ, रिक्त स्थान, दो सौ पचास, रिक्त स्थान रिक्त स्थान। पृष्ठ Sankhya छियासी। मन ही मन गणित। क, अस्सी घटा पैंतीस बराबर पैंतालीस, पैंतालीस जमा पैंतीस बराबर रिक्त स्थान। चींटी बोली, पैंतालीस जमा पैंतीस बराबर कितने? पैंतालीस जमा तीस जमा पाँच बराबर कितने? चींटी बोली, अस्सी घटा तीस घटा पाँच बराबर पचास घटा पाँच बराबर पैंतालीस। ख, पचहत्तर घटा रिक्त स्थान बराबर पचास, पचास जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। ग, पचास जमा साठ बराबर रिक्त स्थान, एक सौ दस घटा साठ बराबर रिक्त स्थान। घ, तीन सौ बीस घटा एक सौ बीस बराबर रिक्त स्थान, रिक्त स्थान जमा एक सौ बीस बराबर तीन सौ बीस।
पृष्ठ Sankhya सत्तासी। अभ्यास का समय। इस पृष्ठ के पहले भाग में दो लड़कियाँ इंदु और ज्योति अपने हाथ में पेंसिल लेकर हंस रही हैं। एक, इंदु की पेंसिल 15 सेंटीमीटर लंबी है, ज्योति की पेंसिल 8 सेंटीमीटर लंबी है। किसकी पेंसिल Zyada लंबी है? कितनी Zyada लंबी है? दो, अपने माता-पिता से पूछो। एक किलोग्राम नमक का दाम, रिक्त स्थान। एक किलोग्राम चीनी का दाम, रिक्त स्थान। इनमें से कौन Zyada कीमती है? किसकी कीमत कितनी Zyada है? तीन, अजय को रोटी बनाने में 25 मिनट लगे और फिर दाल बनाने में 15 मिनट लगे। उसे दोनों चीजें बनाने में कुल मिलाकर कितना समय लगा? इस पृष्ठ के अगले भाग में एक लड़के अजय का चित्र है जो रसोई में खाना बना रहा है। चार, चंचल स्कूल के लिए स्वेटर बेचती है। दो दिनों में उसने लाल, नीले और भूरे रंग के स्वेटर बेचे। अब यहाँ पर तीन भाग में रंगों के नाम लिखे हैं, लाल, नीला और भूरा। पहले दिन बिके स्वेटर लाल रंग के 38, नीले रंग के छियासठ और भूरे रंग के चौहत्तर। दूसरे दिन बिके स्वेटर लाल रंग के 40, नीले रंग के 23 और भूरे रंग के नवासी। इन्हें देखो और अब इन सवालों का जवाब दो। क, चंचल ने दो दिनों में कुल मिलाकर कितने भूरे स्वेटर बेचे? ख, क्या उसने दो दिनों में नीले स्वेटरों से Zyada लाल स्वेटर बेचे हैं? पृष्ठ Sankhya अट्ठासी। ग, उसने पहले दिन कितने लाल और भूरे स्वेटर बेचे? 120 से Zyada या 120 से कम? सही जवाब पर सही का निशान लगाओ। 120 से Zyada बराबर रिक्त स्थान, 120 से कम बराबर रिक्त स्थान। घ, दूसरे दिन उसने कुल मिलाकर कितने स्वेटर बेचे? 140 से Zyada या 140 से कम? सही जवाब पर सही का निशान लगाओ। 140 से Zyada बराबर रिक्त स्थान, 140 से कम बराबर रिक्त स्थान।
पाँच, क्या संगीता सही है? इसी पृष्ठ के अगले हिस्से में एक दृश्य दिखाया गया है, जिसमें एक लड़की संगीता अपनी दादा के साथ बाजार गई है और वहाँ पर दुकान पर रखी वस्तुओं को देख रही है। वहाँ पर दुकानदार ने जो कीमत रखी है वो इस प्रकार है। तेल सत्तर रुपए, बिस्कुट पच्चीस रुपए, घी एक सौ सत्ताईस रुपए और चावल दस किलो एक सौ पचास रुपए। उसने वहाँ रखे सामानों की कीमतें देखी और अपने दादा से कहा, क, घी बिस्कुट से एक सौ दो रुपए Zyada महँगा है, रिक्त स्थान। ख, तेल और घी की कीमत मिलाकर दो सौ से Zyada है, रिक्त स्थान। ग, घी के टीन और दस किलो चावल की कीमत तीन सौ रुपए से कम है, रिक्त स्थान। और घ, तेल की कीमत बिस्कुट के पैकेट से चालीस रुपए Zyada है, रिक्त स्थान। क्या संगीता सही है? ऊपर दिए गए खानों में सही या गलत का निशान लगाओ। क्या तुम बिना लिखे इसका पता लगा सकते हो? पृष्ठ Sankhya नवासी, कहानी पर सवाल। निशा और सोनू सवाल बनाने का खेल खेल रहे थे। निशा ने कहा,
एक कक्षा में तेरह लड़के और चौदह लड़कियाँ हैं। सोनू, क्या तुम इस पर कोई सवाल बना सकते हो?
सोनू ने लिखा, कक्षा में तेरह लड़के और चौदह लड़कियाँ हैं, तो कुल मिलाकर कितने छात्र हैं? तुम अपने दोस्तों के साथ मिलकर कहानी पर सवाल बना सकते हो। नीचे दिए गए चित्रों में कहानी छिपी है। हर चित्र के सामने लिखे शब्दों को पढ़ो और चित्र के नीचे अपने सवाल को लिखो। क, छत्तीस आदमी और बावन औरतें अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। इस पृष्ठ पर नीचे एक दृश्य दिखाया गया है, जिसमें बहुत सारे स्त्री पुरुष दर्शाए गए हैं और साथ ही एक बोर्ड है जिस पर लिखा है, आपका वोट कीमती है। पृष्ठ Sankhya नब्बे। ख, हमने दोपहर का खाना 20 मिनट में खाया और फिर 15 मिनट खेल खेला। इस पृष्ठ पर पहले भाग में कुछ बच्चे खाना खाते हुए दिखाए गए हैं और इसी के सामने एक दूसरे दृश्य में बच्चे खेलते हुए दिखाए गए हैं। ग, पोस्ट ऑफिस शाहिद के घर से एक किलोमीटर है और उसके स्कूल से दो किलोमीटर है। यहाँ पर शाहिद का घर, उसका स्कूल और पोस्ट ऑफिस को दिखाया गया है।
घ, बंटी ने 27 किताबें पढ़ी और बबली ने 34 किताबें पढ़ी। इसी पृष्ठ के अंतिम भाग में किताबों की दो अलमारियाँ और दो बच्चे किताबें पढ़ते हुए दिखाए गए हैं। पृष्ठ Sankhya इक्यानवे, घटाने के लिए गिनो। डोलमा ने चार दर्जन अर्थात 48 केले खरीदे और अपने हर दोस्त को एक केला दिया। अब तेरह केले बचे रह गए। कितने दोस्तों को केले मिले? जैसा कि तुम जानते हो कि इसका पता तेरह से आगे गिनकर लगाया जा सकता है। यह आसान होगा कि हम दस की छलांग लगाते हुए गिने। तुम चाहो तो पेज उनतीस पर दिखाए किट्टू के घर का इस्तेमाल कर सकते हो। अड़तालीस घटा तेरह। तेरह जमा दस हुए तेईस तेईस जमा दस हुए तैंतीस तैंतीस जमा दस हुए तिरतालीस और तिरतालीस जमा पाँच हुए अड़तालीस। दस जमा दस जमा दस जमा पाँच बराबर पैंतीस, इसलिए अड़तालीस घटा तेरह बराबर पैंतीस। क छप्पन घटा सैंतीस बराबर रिक्त स्थान। सैंतीस जमा दस बराबर सैंतालीस। सैंतालीस जमा दस बराबर सत्तावन। सत्तावन घटा एक बराबर छप्पन। दस जमा दस घटा एक बराबर रिक्त स्थान, इसलिए छप्पन घटा सैंतीस बराबर रिक्त स्थान। ख साठ घटा पैंतालीस बराबर रिक्त स्थान। पैंतालीस जमा पाँच बराबर पचास। पचास जमा दस बराबर साठ। पाँच जमा दस बराबर रिक्त स्थान, इसलिए साठ घटा पैंतालीस बराबर रिक्त स्थान। ग अस्सी घटा उनसठ। उनसठ जमा एक बराबर साठ। साठ जमा दस बराबर सत्तर। सत्तर जमा दस बराबर अस्सी।
रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। इसलिए 80 घटा उनसठ बराबर रिक्त स्थान। घ, पचासी घटा तिरसठ बराबर रिक्त स्थान। ण, चौरासी घटा उनसठ बराबर रिक्त स्थान। च, साठ घटा बीस बराबर रिक्त स्थान। और छ, नब्बे घटा पचास बराबर रिक्त स्थान। पृष्ठ Sankhya बयानवे। राजा के घोड़े। एक राजा था, वो केवल नौ तक गिन सकता था। तुम किस Sankhya तक गिन सकते हो? राजा को घोड़ों से बहुत प्यार था, लेकिन वो कभी भी उन सभी को नहीं गिन पाता था। वो उन्हें इस तरीके से रखता था कि उसे हर तरफ़ से केवल नौ तक गिनने की ज़रूरत हो। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें राजा अपने घोड़ों को देख रहा है। यहाँ पर एक वर्गाकार आकृति है, जिसके नौ खाने हैं। सबसे बीच का खाना खाली है। बाकी सभी आठ खानों में प्रत्येक खाने में तीन तीन घोड़ों के चित्र दिए हुए हैं। अर्थात सभी आठ खानों में तीन तीन घोड़ों के चित्र हैं। साथ ही तीन तीन का एक वर्ग दिखाया गया है, जिसके नौ खाने हैं और सबसे बीच का खाना खाली है। बाकी सभी खानों पर तीन अंक लिखा गया है। राजा के पास कुल मिलाकर कितने घोड़े थे? रिक्त स्थान। पृष्ठ Sankhya तिरानवे। एक दिन अपने चार घोड़ों के साथ एक यात्री वहाँ आया। रात बहुत हो गई थी, इसलिए वो रात को वहाँ रुकना चाहता था। रखवाला घबरा कर बोला, ना बाबा ना, राजा को पता चल गया तो बस हो गई छुट्टी। यात्री ने उससे कहा, तुम घबराओ नहीं, राजा को कभी पता नहीं चल पाएगा। यात्री ने घोड़ों को इस तरह रखा। यहाँ पर एक वर्गाकार आकृति है, जिसके नौ खाने हैं। बीच का खाना बिल्कुल खाली है।
ऊपर के पहले खाने में लिखा है दो, पाँच, दो। बीच के खाने में है पाँच, रिक्त स्थान पाँच और तीसरे खाने में है दो, पाँच, दो। अब यहाँ कितने घोड़े हैं? रिक्त स्थान। इसी पृष्ठ के अंतिम भाग में एक यात्री और रखवाले का चित्र है और साथ ही एक घोड़ा भी बना हुआ है। रात को राजा वहाँ आया और उसने घोड़ों को गिना। चारों तरफ़ से उसने नौ ही गिने। उसने कहा, हाँ, सब ठीक है। और घोड़े गिनकर वो खुशी से सोने चला गया। पृष्ठ Sankhya चौरानवे। सुबह उठते ही चालाक यात्री ने एक दूसरी तरकीब लगाई। उसने अपने चार घोड़े तो बाहर निकाल ही लिए, साथ ही वो राजा के कुछ घोड़े भी लेकर भाग गया। वो राजा के घोड़ों को इस तरह से खड़ा कर गया। यहाँ पर एक वर्गाकार आकृति है जिसमें नौ खाने हैं। पहले खाने में लिखा है चार एक चार, दूसरे खाने में एक रिक्त स्थान एक, तीसरे खाने में चार एक चार। बीच का खाना खाली है। मूर्ख राजा को यह पता नहीं लगा कि उसके कुछ घोड़े वहाँ हैं ही नहीं। क्या तुम राजा को बता सकते हो अब कितने घोड़े बचे हैं? रिक्त स्थान। राजा के कितने घोड़े वहाँ से भगा दिए गए? ये तमिल लोक कथा पर आधारित है। इसे न्यूमरेसी काउंट्स नामक पुस्तक से लिया गया है। क्या यात्री के पास इन 20 घोड़ों को खड़ा करने का कोई और तरीका था? अन्य तरकीबें लगाएँ। इसी पृष्ठ के अंतिम हिस्से में एक सांप का चित्र है और साथ ही दो घोंघों के चित्र भी हैं और एक पहेली दी गई है। पहेली, हम कौन सी संख्याएँ हैं? अगर तुम हम दोनों को जोड़ देते हो तो सौ मिलेगा। हम दोनों के बीच का अंतर भी सौ है। और इसी के साथ छठा पाठ Lene Dene Ka Khel यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.